तो भगवान शंकर को श्रावण प्रिये है एक कारण कहा कि मन्थन में जो विश निकला उस विश का पान किया और भगवान देवताओं ने मिलकर भगवान शंकर का जलबिशेक किया माता सती ने शंकर को पाने के लिए श्रावन के महिने में ही सबसे ज़्यादा साधना करी है और क्या कर था माता सती ने एक बालू का मिट्टी का शिविलिंग बनाती थी प्रती दिन शिविलिंग का निर्मान करती थी और शिवलिंग का निर्मान करकर उसकी पूजन करकर अर्चना करकर उसका विसर्जन करती थी सती माता और माता सती का नियम था बगवान संकर को पाने के लिए शिवलिंग का नियम ब्रहमन स्रेत मट्टी के शिविलिंग का निर्मान करे वेश पीली मट्टी के शिविलिंग का निर्मान करे चत्रिय लाल मट्टी के शिविलिंग का निर्मान करे और शुद्र काली मट्टी के शिविलिंग का निर्मान करे कितना बड़ा शिवलिंग बनाना चाहिए अगर हम पार्थिव शिवलिंग का निर्मान कर रहा है या हमारे घर में हम कोई मूर्थी रख रहा है या हमारे घर में हम कोई मूर्थी को विराजमान कर रहा है तो उस मूर्थी का भाव कितना बड़ा होना चाहिए तो कहा जमीन पर अपने हस्त कमल को रक्कर आउठे को उचा करकर देख लो बस इतनी बड़ी मूर्ती घर के अंदर होना चाहिए चाहे वो लड़ू गोपाल की हो, चाहे वो दुरगाबवानी की हो चाहे वो राम जी की हो, शंकर जी की हो, कृष्ण की हो, जिसकी रखना हो, बस इतनी बड़ी मूर्ती घर के अंदर होना चाहिए, क्यों? इससे बड़ी अगर मूर्ती होती है, तो जैसे मंदर में सेवा होती है, उतनी सेवा की उसको जरुरत पड़ती है, और अगर इससे चोटी होगी, उतनी सेवा कम करना पड़ती है, तो मूर्ती जितनी छोटी होगी, उतना सुख परदान करें, उतना अनंद देगे, पर श्रावन के महिने में, यदि आप रोज शिविलिंग नहीं मना सकते, तो पूरे महिने में एक बार शंकर का शिविलिंग का पार्थिव शिविलिंग का निर्मान करना चाहिए, जरूर करना चाहिए, और पार्थिव शिविलिंग का निर्मान करकर उसकी अराधन, उसकी अर्चन, उसकी पूचन करना चाहिए, नमस्षिवाए, ओम नमस्षिवाए, ओम नमस्षिवाए, नमस्षिवाए, पार्थिव का जब भी भी निर्मान करें किसी थाली में या पात्र में जिस पर में जिसमें भी आप निर्मान कर रहें उस पार्थिव श्विलिंग को बनाने से पहले उसके अंदर पात्र के अंदर एक बेलपत्र रखें बेलपत्र क्या आपको कथा में कल कहा था बेलपत्र का व्रक्ष म फिर उसके उपर शिवलिंग का निर्मान करें, फिर उसके उपर शिवलिंग करें, उसका लाब आनन्दित होगा, उसका सुक आनन्दित होगा, वो आनन्द फल देने वाला होगा, कई लोग सीरे ठाली में शिवलिंग बना देते हैं, माता पारवती के हस्त कमल पर शिवलिंग का निर्मान है माला हस्त कमें सुक देने के तो वगवान शंकर के शिवलिंग का निर्मान करें माता सती ने भी किया यही श्रामन के महिने में माता सती शंकर वगवान के शिवलिंग का निर्मान करती है पूजन करती है अर्चना करती है फिर शाम के समय उस शिवलिंग को मस्तक परश कर कर जलाशे में, कुंड में, जल में बावडी में, कुए में, तलाब में उसका भी सर्जन करते है, मा, दूसरा करण कहा, सती शंकर को इसी श्रावन में रिजाई थी, इसलिए शंकर को श्रावन अती प्रिय है, कि पहले आती है नौमी फिर आवेगी एकादशी देव सोनी, तो भंडरिया नौमी का मतलब क्या होत अभी आपको कहता, नौ जगा पर बेलपत्र चड़ती है, भंडरिया नौमी का मतलब ही है ये, कि भगवान विश्नु सोने जाने से पहले, नौमी तिथी के दिन, नौ बेलपत्र भगवान शंकर को समरपित करकर, भगवान शुब के मंदर में बेट कर, भगवान शंकर की राधना करकर, भगवान विश्नु लच्मी जी के साथ, अपनी स्तरश्टी का कारेभार, चार महिने के लिए संकर जी को सोब देते हैं, भंडरिया नौमी के दिन, और एका दशी के दिन से, देव सोनी एका दशी के दिन, जब भगवान सोते हैं, उस दिन से, भगवान संकर पूरे कारेभार को देखते हैं पूरे कारेभार जब कारेभार सोपा गया भगवान संकर सश्टी का संचारन करने लगे तब भ्रह्मा और विश्णु ने आकर संकर जी की अराधना यही श्रावन के महिने में करी थी कि आपने पूरा कार अच्छे से समाला इसलिए शंकर को त्रावन अतीपियह हैं यह तीसरा कारण शंकर को प्रियता का करें कि कि संकर को ऐसे राधना माता पार्वतीने बाल पंसे करीफ खूब खुब दिल से करें ये करते हैं कि अगर एक लाख बेल पत्र समर्पित कर रहे हो और तुमारे पास में अगर वो बेल पत्र नहीं है तो तुम एक लाख मत चड़ाओ आप तो एक बेल पत्र फरन्तु वो बेल पत्र भी पून तरासु साप सुन्दर सुरक्षित खंडित ना हो वो मुझे समर्पित कर रहे एक चावल का दाना चड़ाओ पर वो खंडित ना हो एक खल चड़ाओ वो खंडित ना हो एक पुश्प चड़ाओ वो खंडित ना हो शिव करते हैं मेरे हाथों से मेरा पुत्र खंडित हो गया था उस दिन से मैंने वचन दिया है माताप पारवती को कि खंडित वस्तु सिकार नहीं करूंगा और ना खंडित दूंगा शायद इसी लिए ये चरीतर कता है कि जिस नारी का गर्व दो तीन महिना थेरने के बाद में गर्व गिर जाता हो चार महिना थेरने के बाद गर्व गिर जाता हो गर्व बच्चा पूर्ण नहीं होता हो या बच्चा कहीं शरीर के अंदर डॉक्टर के रहे सोनोग्राफी में कि ये विकलांग है बच्चे के पाउं में या मुख में या शरीर में पानी भड़ा गया है ये सुरक्षित नहीं होगा, ये बुद्धी से कंजोर होगा, ये बच्चा ऐसा विकलांग होगा, तो उसी समय पर जैसे इक अफ्टर ने कहा, बेसे एक श्रीफल और वो श्रीफल घंडित नहीं होना चाहिए, उस श्रीफल पर जो नारी है, गर्व से है, उस नारी का सिर से लेकर एड़ी तक एक लच्छा लच्छा मतलम मोली, मोली मतलम नारा जो हाथ में बांते हो कलेवा, उसको नाप कर, श्रीफल पर भगवान शंकर का नाम लेकर, उस इस्तरी का नाम और गोतर बोलकर बांद कर, भगवान शंकर के चर्णों में ले जाकर रख दीजिए, फिर बच्चे के जवागतारी शिव की हो जाती है, फिर शंकरती है, क्योंकि शिव ने माता पारवती को वचन दिया था कि मैं खंडित नहीं दे सकता, सारे देवताओं के मंदिर में नरियल फूटता है, हनमान जी के मंदिर में नरियल फूटता है, राम जी के मंदिर में नरियल थोड़ा जाता है पर शंकर-जी के मंदल में नभि JEFF अःधा की आठा दिया चाता है कि कूण दीजिए वैल पत्र पून दीजिए यह के छावल का दानाζ भी दे रहे हो तो कूण दीजिए उसमें एक और अच्छी बात बहुत ध्यान लगा कर सुनिये गज़गे जितने आस्का सिनल पर सुन रहे हों, यूटूब पर सुन रहे हों, हैस्बुक पर सुन रहे हों या इस पंगाल में श्रवान कर लेगा, बहुत साउधानी से ध्यान दीजेगा कभी श्रावन महिने में अगर आप शंकर जी के मंदर में जाएं और शिव मंदर किसी ब्रक्ष के नीचे हो, बट ब्रक्ष के नीचे हो चाहे पीपल के ब्रक्ष के नीचे हो, चाहे वो आउले के ब्रक्ष के नीचे हो, चाहे वो बेलतत्री के ब्रक्ष के नीचे हो, चाहे व कोई मंदिर या शंकरजी का कोई शिवलिंग रखा हूए तो एक दुर्वा allergy किसी भी श्रावन महिमे में न जबभी भी किसी स्वालय में जाएंक द्रim vịशा के नीचे शिवलिंग लें उस शिविलिंग पर ये शिविलिंग रखा हुआ है ये जलाधारी जलाधारी पर जहां शिविलिंग रखा हुआ है वहां कटी भाग माता पारवती जी का हस्ततमन उसके उपर रखा हुआ है शिविलिंग सामने अशुक सुंदरी और भगवान संकर के दोनों पुत्र गणेश एक दुर्वा समर्पित करकर जिसकी किड़नी या लीवर डेमेज हो रहा हो काम नहीं कर रहा हो या किड़नी लीवर में कोई तकलीफ हो रही हो या डायले से शल रहा हो तो मात्र एक दुर्वा उसको कटी भाग पर श्रामन महीने में समर्पित करकर उस दुर्वा के साथ तुकड़े करकर साथ दिन प्रती दिन सुबहा के समय पर उसको चबा कर खा लेने पर या निगल जाने पर दीरे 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 डीरे डायलेस्यस जंध होने लगता है और किड शंकर भगवान पर चड़े हुए जल जब नीचे की ओर आता है जिस जगहा पर जल गिरता है उस जगहा पर मात्र एक दुरुबा अपनी कामना करकर इस शरीर के सुख के लिए शंकर भगवान के जल गिरने वाले इस्थान के पास में अब धुंतेश्वर महादेव के नाम से रग दी जाती है तो जिंदगी में कभी बड़ी बिमादी नहीं आती उसी तरह इसे रोग कुस्त माफ्त करने के लिए दुरुबा का प्रयोग किया है आप लोगों ने पूर्व में जो श्यो महाद पुरान की कथा कुबरेश लुगा की धना से करी थी वह आप लोगों को भ्यान में होगा दुरुबा कैसे उत्पन हुई थी दुरुबा का महत्व क्या है कितनी दुरुबा चड़ाना चाहिए केसी दुरुबा चड़ाना चाहिए दुरुबा की उत्तत्ती कहां से हुई है दुरुबा तोडने के बाद पानी में डालने के बाद फिर हरी हो जाती इसका क्या कारण है दुर्वा गणे जी को क्यों चड़ाई जाती है शंकर जी को दुर्वा किस इस्थान पर चड़ाई जाती है इस सारी कथा आपको पूर्व में इसी कुबरिश्वर भावा के पामंदरा से सुना चुके हैं जो टीवी पर डली हुई है कभी आपने नहीं सुनी हो तो यूटूब पर से दुर्वाश महापुराण की कथाप निकाल कर उसको श्रिवन कर से उसमें वड़न किया है कि इस दुर्वा का महत्व क्या है इस दुर्वा का क्या मत्र एक दुर्वा श्रिवलीन पर चड़े हुए जल जहां से नीचे की और आए उस जगापन मात्र अपने श्रीर की कामना करते हुए भगवान से ज्लोग होती के लिए एक दुर्वा अगर समर्पित कर दी जाए तो कोई बड़ी बिमारी जिंदगी में आहीं नहीं करण ही निपा अलग ग्रसित नहीं स्रावन के महीने की स्रावन शुमापुराण क रहे हिए एक बाद दिल से बताना मारी हूझ जितनी सूभाग्य वती माता होती है ये स्वाग्य कोई क्यातर देंगे कर दान क्यों किया है सुब्हाद रिखत वस्तूवन का दंद क्यों क्या जाती है सुभाद रिहाएं को प्रजानत परीम आदर को दीजाती जाती Originally कि उसका कारह है कि है कि युदिस ħु महाराज warehouse भारत की भूमी की सोबहा की वत्मी माताओं का एक मन की अभिलाश्ता रहती है की जब उसके प्रान चूटें तो अखंड सोबहा के धार्ण करके पती के कंदे पर और पुष्ट के कंदे पर समशान पर ये भारत की भूमी की माताओं की सोच उनके मन का संकल्प उनके मन का भाव क्यों देते हैं चुड़ी का डान क्यों देते हैं बिंदी का डान क्यों देते हैं खंड सुबा के का डान किस है भारत मेरे हाथों में भर भर के छूड़ी रहे मेरे हाथों में भर भर के छूड़ी रहे और महिया कोई काम ना है मेरे मस्तक पे चमकती छूनर रहे मेरे मस्तक पे चमकती छूनर रहे और महिया कोई काम ना है मेरी मांगों में भर भर के सिंदूर रहे मेरी मांगों में भर भर के सिंदूर रहे और महिया कोई काम ना है मेरे पाओं में भिछूरी का जोडा रहे एक बिछूरी नहीं किती दो तीन चार पाच एक एक पाओं में जोडे से विछूरी होना चाहिए केवल एक नहीं सिंगल नहीं पुता आजकल का फैसन होगया मारत जो केवल एक बिछूरी धारण कर लो उसी में फैसन जिखे स्रावन की शुमहापुरान की कफा करती है जब बेटी को विदा करा जाता है और पहली बार बेटी के पाओं में जब बिछूरी डाली जाती है तो वो बिछूरी भी अलग-अलग नहीं होती उस बिछूरी के जोड़ को चेन से एक दूसरे से बंदा हुआ हुआ बोला साइए कि अलग है जितने आसका चेनरल पर प्रकता सुनदा है जितने पेस्बूप पर सुनदा है सुन लेना कि मेरे भारत की माताओं का जब पानी ग्रण संसकार किसी वेकी का होता है उसके पाउं में जब पहली बार बिछूरी पिनाया जाता है बिछूरी पिनाया जाती है तो वो बिछूरी भी एक दूसरे से बंदी हुई होती है चेन से बंदी हुई होती है उसको अलग-अलग वाली विछूडी साधी के मंड़प में नहीं बिनाई जाती क्यों जैसे ये विछूडी एक दूसरे से पाउं में बंदी हुई है तुमारी जिन्दगी अंतिम स्वांस तक तक ऐसी बंदी की बंदी हुए यही बंदी है अब माताओं ने खोड़ा सा फेशन चेंज कर दिया अब पाउं में जाता विछूडी निप्रती गड़ती है चुबती है एक विछूडी धारण मारा परनाई विछूडी भी दो हो जोड़े से हमारी माताओं भारत की भूमी की जो माताओं ये चुडी भी हाथ में पहनती है तो जोड़े से पहनती है बोलो जैसा सही है कि गलत है एक अकेली चुडी माताओं हाथ में धारण नहीं करती है अगर भारत की भूमी की संस्कारित माताओं है और भारत की भूमी की सब्वेता और संस्कति को जानती है तो अकेली चूड़ी नहीं जोडे की चूड़ी पेनेगी दो जूड़ा डालेगी चार डालेगी बारा डालेगी पर सिंगल नहीं अकेली नहीं श्रामन के मही में ही परवती जी ने और गंगा जी ने चतुर मास में जितना सुभाग्यकतान दिया है उनके बराबर दुनिया का कोई वर्थी इतना सुभाग्यकतान नहीं देसे ता जो माता गंगा और पारवती दोनों दान दे लिए परवती दिन दे लिए और अब तो फैसान आ गया तम लोगों जो सुभाग्यकतान दे तो प्लास्टिक की डलिया में दे लिए पर पर एक एक पुरान को उठा कर देख लेना एक एक ध्वापन को उठा कर देख लेना जितनी तुम कठात हमारे घर में छोटी-छोटी कठाओं की पोथियां पढ़ियों उनको उठा कर देख लेना उसमें नहीं लिखा कि प्लास्टिक की डलिया में सुभाग्यकी बस्वापन का दान दिया जाता है उसमें लिखा है बास की पिटारी में बास की डलिया में सुभाग्यकी बस्वापन का दान दिया जाता है क्यों क्यों क बास बंश्र की वरत्वी करता है बास सोभाग्य की वरत्वी करता है और बास अक्थन प्लास्टिक ही नहीं तो गंगा महिया और पारवती महिया चतुरमास के अंतरगत जो व्रत पड़ते हैं ये किसी दूसरे के नहीं है प्लास्टिक ही तीज का व्रत मता पारवती का चतुर्तिक व्रत मता पारवती का ये सारे व्रतों की शुरुबात गंगा और पारवती ने अपने बड़ते हैं ओम नमा सिवाय दोस्तों हर हर महादे हमारे यूट्यू चैनल में आपका स्वागत है अब पंडित परदित निस्राजी के मुख से अच्छी कुपाय के बारे में जानिए और अगर चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो आवस्तिक तरह बताए गए स्रीव महापुरान अथा के अंतरगर उपाय को जानिए के लिए चैनल को सस्क्राइब जरूर करें महादेव आपकी सारी मनुकामना पूरी करें इसी के साथ स्री सिवाय नमस्तु भ्या हर हर महादेव घरगर महादेव